द्रव से जुड़े हुए इन प्रमेय में कुछ शब्द आपको बार-बार देखने को मिलेंगे, तो आइए इन शब्दों की कुछ परिभाषाएं जानते हैं। सबसे पहला श्यान द्रव यानी कि विस्कस लिक्विड। ऐसा लिक्विड जिसमें विस्कोसिटी हो या यूँ कहें जिसकी श्यानता अधिक हो, उसे हम श्यान द्रव कहते हैं। दूसरा है अश्यान द्रव यानी कि नॉन विस्कस लिक्विड। ऐसा लिक्विड जिसमें विस्कोसिटी जीरो हो, श्यानता गुणांक जिसका जीरो हो, उसे हम अश्यान द्रव कहते हैं। नेक्स्ट है असंपीड्य द्रव यानी कि इनकम्प्रेसिबल लिक्विड। ऐसा द्रव जिस पर बल लगाने से उसके आयतन और घनत्व में परिवर्तन नहीं होता, उसे हम असंपीड्य द्रव यानी कि इनकम्प्रेसिबल लिक्विड कहते हैं। और नेक्स्ट है आइडियल फ्लूइड, आदर्श तरल। ऐसा तरल जो अश्यान हो यानी कि नॉन विस्कस हो, साथ साथ वो इनकम्प्रेसिबल हो, असंपीड्य भी हो, ऐसे तरल को हम कहते हैं आदर्श तरल। पर व्यवहार में आदर्श तरल होता ही नहीं है। हम अपनी सुविधा के लिए जब हम किसी प्रमेय की व्युत्पत्ति करते हैं तो कुछ द्रवों को आदर्श मान लेते हैं या यूँ कहते हैं कि आदर्श द्रव पाइप के अंदर से प्रवाहित हो रहा है। तो बच्चों, जब भी हम ऐसा कहते हैं किसी प्रमेय को आ, की व्युत्पत्ति करने के लिए, तो ये अंडरस्टूड होता है कि व्यवहार में ऐसा द्रव मौजूद नहीं है। इसलिए तो जब हम थ्योरेटिकल कैलकुलेशन करते हैं और उसको प्रयोग के साथ मिलान करते हैं तो हमारे प्रयोग का मान प्रमाणिक मान से डिफरेंट हो जाता है और वो यही कारण है। और इस धारा रेखीय प्रवाह से जुड़ा हुआ एक और कॉन्सेप्ट भी हम समझ सकते हैं जिसे हम स्तरीय प्रवाह यानी कि लैमिनर फ्लो कहते हैं। जब किसी पाइप में द्रव प्रवाहित होगा, स्टार्टिंग में द्रव रुका हुआ है, तो जो उसकी परत पाइप के संपर्क में है उसकी सतह से, उस परत का वेग शून्य होगा। और जैसे ही ये द्रव प्रवाहित होना शुरू होता है तो इन परतों को यदि हम अक्ष की ओर जाते हुए देखें तो जो परत इस पाइप के संपर्क में है उसका वेग शून्य है और हम अक्ष की ओर अंदर की ओर बढ़ रहे हैं तो हम देखते हैं कि इसका वेग धीरे-धीरे बढ़ते जाता है। और इस प्रकार जब कोई द्रव इस पाइप के अंदर प्रवाहित होता है तो हम देखते हैं कि इसका पथ इस तरह से हो जाता है। हम इसके वेलोसिटी प्रोफाइल को देखें तो या तो वो वक्राकार होगी यदि हम कोई श्यान द्रव लेते हैं, कि श्यान द्रव में अपेक्षिक गति के विरोध करने वाला बल अधिक होता है। तो इस प्रकार हम देखेंगे कि जो बीच वाली परत है वो सबसे अधिक वेग से गति कर रही है, जबकि पाइप के संपर्क वाले जो परत है वो जीरो वेग, मतलब अभी उसका वेग हम शून्य मान के चले। जब गति करेगा तब भी हम देखेंगे कि यह डिफरेंस बना ही रहता है। और इस वेलोसिटी ट्रेजेक्टरी को देखें हम तो ये एक पैराबोलिक होती है यदि हम श्यान द्रव की बात करें। यदि हम अश्यान द्रव की बात करते हैं तो उसमें हम ये मान के चलते हैं कि इनके विभिन्न परतों के बीच में आपेक्षिक गति का विरोध नहीं होता या लगभग शून्य ही होता है, तो इन सभी परतों का वेग एक ही होगा। और इनकी यदि हम वेलोसिटी प्रोफाइल देखें तो ये एक स्ट्रेट लाइन के रूप में होगी और इस प्रकार के प्रवाह को हम कहते हैं स्तरीय प्रवाह या लैमिनर फ्लो। और बच्चों, ये देखा गया है कि किसी भी द्रव का प्रवाह धारा रेखीय या लैमिनर स्तरीय एक निश्चित वेग से कम होने पर ही होता है और इस निश्चित वेग को हम कहते हैं क्रांतिक वेग। और बच्चों, यह देखा गया है कि किसी भी द्रव का वेग एक निश्चित वेग से कम हो तभी उसका प्रवाह धारा रेखीय यानी कि स्ट्रीमलाइन या स्तरीय यानी कि लैमिनर होता है और इस निश्चित वेग को हम क्रांतिक वेग यानी कि क्रिटिकल वेलोसिटी के नाम से जानते हैं। अब द्रव का वेग इस क्रांतिक वेग से बढ़ जाए, उस कंडीशन में किसी निश्चित बिंदु पर वहां से गुजरने वाले सभी कणों का वेग एक समान नहीं होगा और ये किसी भी आड़े तिरछे मार्ग का गमन करते हुए आगे की ओर प्रवाहित होंगे। और यदि इसकी वेलोसिटी ट्रेजेक्टरी देखें तो इस प्रकार होगी, ये किसी भी दिशा में किसी भी वेग से गमन करने में समर्थ होंगे। और यहाँ पर इनकी ट्रेजेक्टरी को देखें तो ये तरल कण के पथ एक दूसरे को काटते हुए भी हो सकते हैं और इस प्रकार के प्रवाह को हम कहते हैं विक्षुब्ध प्रवाह यानी कि टर्बुलेंट फ्लो, क्योंकि यहाँ पर पूरी तरह से उथल-पुथल हो चुकी होती है या यूँ कहें कि विक्षोभ उत्पन्न हो चुका होता है और इसके कारण ही प्रवाह डिस्टर्ब हो जाता है। और सिंपल शब्दों में समझने की कोशिश करें तो स्ट्रीमलाइन फ्लो एक मिलिट्री का मार्च पास्ट है। अब देखते हैं सभी सोल्जर्स एक बराबर से अपने कदम ताल करते हुए आगे की ओर बढ़ते हैं। आप उनके हाथों को देखेंगे कितना सुंदर नजर आता है, सब एक ही साथ आगे हिलाते हुए आगे बढ़ते हैं। मतलब एक पर्टिकुलर पॉइंट पर देखें तो चाहे उनके हाथ का वेग लें या पैर का वेग लें, वहाँ से गुजरने वाले सभी आर्मी सोल्जर्स का वेग एक समान ही होता है। तो इस प्रकार का फ्लो स्ट्रीमलाइन फ्लो कहलाता है। और टर्बुलेंट फ्लो किसे कहते हैं? जब छुट्टी होने पर, बेल बजने पर आप जितनी स्पीड से, तेज़ी से अपनी क्लास से बाहर निकल कर आते हैं अपने स्कूल के गेट से बाहर जाने के लिए, तो वो एक टर्बुलेंट फ्लो होता है। अब देखते हैं दौड़ते दौड़ते आप आपस में टकरा भी जाते होंगे, तो इस प्रकार का फ्लो टर्बुलेंट फ्लो कहलाता है। वैसे बच्चों, इस प्रवाह को आपने देखा भी है। यदि आप नल को ओपन करते हैं और बड़े धीरे से ओपन करते हैं, यानी उस समय जो पानी नल से बाहर आ रहा है उसका वेग कम होता है, तो आप देखेंगे कि वो पानी आप आराम से देख सकते हैं स्मूथ है, या सिंपल शब्दों में बोलें तो उनके जो कण हैं वो एक के पीछे एक लाइन से आगे की ओर गति करते हैं और एक स्मूथ प्रवाह हमको दिखाई देता है, वो स्ट्रीमलाइन फ्लो होता है। लेकिन जैसे जैसे आप नल का वेग बढ़ाते जाते हैं, मतलब खोलते जाते हैं, नल खोल रहे, ओपन कर रहे हैं, मतलब ज़्यादा स्पेस दे रहे हैं पानी को बाहर आने के लिए, उस कंडीशन में वेग बढ़ते जाता है। और आप देखेंगे कि आप जब नल को बहुत अधिक खोल देते हैं तो उसके बाद पानी पूरा फैलने लगता है नल से बाहर, तो ये प्रवाह हो जाता है विक्षुब्ध प्रवाह। और आप ये चीज़ नोटिस करेंगे कि एक निश्चित वेग तक ही उसका प्रवाह स्ट्रीमलाइन रहता है, यानी कि धारा रेखीय रहता है, और उसके बाद प्रवाह विक्षुब्ध हो जाता है।
अब हम धारा रेखीय प्रवाह और विक्षुब्ध प्रवाह में अंतर स्पष्ट करते हैं। धारा रेखीय प्रवाह, विक्षुब्ध प्रवाह। इस प्रवाह में किसी बिंदु से गुजरने वाले प्रत्येक कण का वेग वही रहता है और प्रत्येक कण आगे जाने वाले कण का पथ पथ अनुगामी होता है। इस प्रवाह में किसी बिंदु से गुजरने वाले प्रत्येक कण का वेग भिन्न भिन्न हो सकता है। इस प्रवाह में कण का वेग क्रांतिक वेग से कम अथवा बराबर होता है। इसमें कण का वेग क्रांतिक वेग से अधिक होता है। इस प्रवाह में कणों का वेग सरल रेखीय या वक्रीय हो सकता है। कणों का मार्ग अनियमित एवं टेढ़ा-मेढ़ा होता है। प्रत्येक बिंदु पर तरल का दाब तथा घनत्व नियत रहते हैं। प्रत्येक बिंदु पर तरल का दाब और घनत्व भिन्न-भिन्न हो सकते हैं।
वैसे बच्चों, वैज्ञानिक रेनॉल्ड्स ने धारा रेखीय प्रवाह और विक्षुब्ध प्रवाह को बताने के लिए एक संख्या भी बताई। इस संख्या को हम उनके नाम के आधार पर रेनॉल्ड्स संख्या यानी रेनॉल्ड्स नंबर के नाम से जानते हैं। उन्होंने एक क्वांटिटी दे दी, एक नंबर डिसाइड कर दिया और उस नंबर के आधार पर हम ये जान लेते हैं कि किसी भी पाइप में प्रवाहित होते हुए द्रव का प्रवाह टर्बुलेंट होगा या स्ट्रीमलाइन होगा। इस संख्या को ज्ञात करने के लिए उन्होंने ये सूत्र दिया, आर ई यानी कि रेनॉल्ड्स संख्या, इन्होंने आर ई से प्रदर्शित किया, बराबर rho V D upon eta, जहां रो द्रव का घनत्व है, वी तरल के प्रवाह की दर है, डी यहाँ पर पाइप का व्यास है और ईटा तरल का श्यानता गुणांक। और इस आधार पर उन्होंने कैलकुलेशन किए और एक संख्या को प्राप्त किया। यदि रेनॉल्ड्स संख्या का मान 1000 से कम आता है, इसका मतलब पाइप में प्रवाहित होते हुए द्रव का प्रवाह स्ट्रीमलाइन होगा, धारा रेखीय होगा या यूं कहे स्तरीय होगा।
और यदि रेनॉल्ड संख्या का मान 2000 से अधिक हुआ, उस समय द्रव का प्रवाह टर्बुलेंट हो जाता है और रेनॉल्ड संख्या का मान 1000 और 2000 के बीच में वेरी कर रहा हो तो उस स्थिति में द्रव का प्रवाह अनएक्सपेक्टेड होता है। वो धारा रेखीय से विक्षुब्ध की ओर भी बढ़ सकता है या विक्षुब्ध से वो धारा रेखीय भी हो सकता है। तो इस प्रकार हम रेनॉल्ड संख्या के आधार पर किसी भी पाइप में प्रवाहित होते हुए द्रव की प्रवाह को भी बता सकते हैं। तो चलो बच्चों, इस आधार पर एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी बनाएं। और इस सब कॉन्सेप्ट से पहले मुझे कुछ और कॉन्सेप्ट बताने थे, इसको हम इसके पहले लगाएंगे, इस क्लिपिंग के पहले लगाएंगे। हमने द्रव से जुड़ी हुई कुछ परिभाषाएं देखी, इनके प्रवाह को समझा। अब इसके आधार पर हम द्रव से जुड़े हुए सांतत्य समीकरण को जानते हैं, यानी कि equation of continuity. Equation of continuity को समझने के लिए हम जो कंडीशन ले रहे हैं, उस कंडीशन में जो जो हमने परिभाषाएं पढ़ी थी उसके आधार पर इस स्टेटमेंट को आप समझने की कोशिश करिए। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि यदि कोई आदर्श द्रव, आदर्श द्रव का मतलब क्या होता है? ऐसा द्रव जो कि इनकम्प्रेसिबल हो, असंपीड्य हो और नॉन विस्कस हो, यानी कि अश्यान हो। ये किसी पाइप में प्रवाहित हो रहा है, ऐसा पाइप जिसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल अलग-अलग हो, मतलब पाइप एक समान नहीं है बल्कि इसकी मोटाई अलग-अलग है, यह परिवर्ती है और इसके अंदर ये आदर्श द्रव धारा रेखीय प्रवाह में प्रवाहित हो रहा है। उस कंडीशन में इसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल और धारा का गुणनफल प्रत्येक स्थान पर नियत ही रहता है। यह अविरतता का सिद्धांत है और इसी के आधार पर ही हम सांतत्य समीकरण लिखते हैं। और यदि इस पाइप को हम देखें, एक साइड से मोटी है, मान लीजिए हम इस पाइप के दो अनुप्रस्थ काट के परिच्छेद ले रहे हैं, एक को x और एक को y से दर्शा रहे हैं। X वाला हिस्सा मोटा दिख रहा है और y वाला हिस्सा पतला दिख रहा है। इस मोटे पाइप के हिस्से के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल मान लीजिए A1 लेती हूँ और यहाँ पर धारा का वेग V1 लिया जा रहा है। वैसे ही Y वाला जो परिच्छेद है उसमें अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल को A2 लेते हैं और उनमें से जो धारा प्रवाहित हो रही है यानी द्रव प्रवाहित होकर आगे की ओर बढ़ रहा है उसे हम V2 लेते हैं। तो, तो सांतत्य समीकरण इस प्रकार लिखा जाता है, A into V यानी product of area and velocity, क्षेत्रफल और वेग का गुणनफल हमेशा नियत रहेगा। इसका मतलब मोटी वाले पाइप में वेग कम होगा, जबकि पतले वाले क्रॉस सेक्शन एरिया में देखेंगे तो वहां पर वेग अधिक होगा। ये क्षेत्रफल और वेग का गुणनफल नियत है। इसका क्या मतलब निकलता है कि क्षेत्रफल और वेग का संबंध एक दूसरे के साथ व्युत्क्रमानुपाती है, यानी क्षेत्रफल अधिक होगा, यानी मोटी वाली पाइप होगी, वहां पर वेग कम होगा। और इस चीज को आपने एक्सपीरियंस भी किया होगा। आप में से बहुत ऐसे हैं जिन्हें गार्डनिंग का शौक होगा। यदि आप गार्डनिंग करते होंगे तो आप पाइप से पौधों को पानी भी देते हैं, और जब आप पाइप से पौधों को पानी देते हैं तो आपने देखा होगा, यदि आप पाइप से केवल पानी को आराम से जाने दें तो पानी एक मोटी धार के रूप में बाहर निकलता है, जितने पाइप का क्रॉस सेक्शन एरिया है। कभी हम क्या करते हैं, पानी को बहुत दूर तक भेजना हो तो हम पाइप के सामने अपनी उंगली रख देते हैं, पाइप के आधे हिस्से को हम छुपा देते हैं। आधे हिस्से को छुपाने मतलब पाइप का क्रॉस सेक्शन एरिया हम कम कर रहे हैं। उस कंडीशन में आप देखते हो कि उसके अंदर से जो पानी बाहर आ रहा है उसका वेग बहुत अधिक हो जाता है, तभी तो वो दूर तक जाता है। तो इस प्रकार हम प्रिंसिपल ऑफ कंटिन्यूटी को अपने दैनिक जीवन में भी इस्तेमाल करते हैं। हालांकि वहां पर हमने जो द्रव लिया है वो आदर्श नहीं है, असंपीड्य नहीं है, अश्यान नहीं है, पर फिर भी वहां पर हम देखते हैं कि इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी बहुत हद तक लागू की जाती है। तो आइए बच्चों, इस इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी को हम डिराइव करते हैं। अब यहाँ पर हमने दो परिच्छेद ली हैं, एक्स और वाई। एक्स का क्षेत्रफल ए वन है, वाई का क्षेत्रफल ए टू। एक्स में द्रव के प्रवाह का वेग वी वन है और वाई में द्रव के प्रवाह का वेग वी टू है। अब यदि हम एक्स परिच्छेद की बात करते हैं, यहाँ पर एक सेकंड में द्रव के द्वारा तय की गई दूरी कितनी होगी? बच्चों हमारे पास फॉर्मूला है वेग बराबर दूरी बटे समय, तो दूरी बराबर होगा वेग इंटू समय। तो हम लोग वेग को समय से गुणा करेंगे। अब हम बात कर रहे हैं एक सेकंड की, तो समय यहाँ पर एक सेकंड है, इसलिए तय की गई दूरी वेग के बराबर ही होगी, यानी कि we one होगी। अब प्रति सेकंड बहने वाले द्रव का आयतन देखें तो आयतन कैसे निकालते हैं? लंबाई इंटू चौड़ाई इंटू ऊंचाई, या यूं कह सकते हैं अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल इंटू लंबाई। तो यहाँ पर अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है ए वन और लंबाई यानी कि एक सेकंड में तय की गई दूरी, ये हमने निकाला वी वन, तो वी वन से गुणा कर देते हैं।
अब इसी परिच्छेद में इस नली के अंदर प्रवाहित होने वाले द्रव का द्रव्यमान ज्ञात करेंगे। द्रव्यमान होता है आयतन इंटू घनत्व। मान लीजिए जो द्रव इस नली में प्रवाहित हो रहा है उसका घनत्व हम रो ले रहे हैं। अब हमको इस घनत्व को आयतन से गुणा करना है, तब हमें द्रव्यमान प्राप्त हो जाएगा। तो हम लिखेंगे A one V one into rho. और इसी प्रकार वाई परिच्छेद से जितने भी द्रव का द्रव्यमान बाहर निकल रहा है उसे भी हम ज्ञात कर सकेंगे। तो प्रति सेकंड वाई परिच्छेद से बाहर निकालने वाले द्रव का द्रव्यमान ये हो जाएगा A two into V two into rho. अब चूंकि ये द्रव इनकम्प्रेसिबल है, इसका मतलब इसका आयतन समान होगा, चाहे आप एक्स परिच्छेद की बात करें चाहे वाई परिच्छेद की बात करें। तो प्रति सेकंड जितना द्रव एक्स परिच्छेद से अंदर हो रहा है नली के, उतना ही द्रव प्रति सेकंड वाई परिच्छेद से बाहर निकलेगा। इन दोनों आयतन को हम बराबर करते हैं तो हमें मिलेगा A one V one rho equal to A two V two into rho. दोनों पक्षों से रो कैंसिल हो जाएगा तो हमें मिलेगा A one V one equal to A two V two. और यहाँ से हम देखें V one upon V two बराबर होगा A two upon A one, और यूं कह सकते हैं कि वेग का संबंध क्षेत्रफल के साथ व्युत्क्रमानुपाती होता है। और इसीलिए हम पाइप में चाहे कितने भी अनुप्रस्थ काट के परिच्छेद ले लें, चाहे वो अलग-अलग क्षेत्रफल के क्यों ना हो, जब उन क्षेत्रफल को वेग के साथ गुणा किया जाएगा तो हमेशा वो नियत राशि होगी। और इस प्रकार हम लिख सकते हैं A इंटू we बराबर कांस्टेंट। तो इस इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी को समझने के बाद, इसको डिराइव करने के बाद, चलिए इस पर आधारित एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाते हैं।
प्रश्न, तीन सेंटीमीटर व्यास वाली नली में पानी बह रहा है, उसका औसत वेग ज्ञात कीजिए यदि प्रवाह धारा रेखीय हो। दूसरा, विक्षुब्ध प्रवाह हो, पानी का श्यानता गुणांक 0.001 पॉइजले हो। इस प्रश्न में दिया गया है d बराबर तीन सेंटीमीटर यानी नली का व्यास दिया गया है। इसे मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ये होगा three into ten to the power minus two metre. और पानी का श्यानता गुणांक दिया गया है ईटा बराबर 0.001 पॉइजुले। हमें पानी का घनत्व याद रखना होगा। पानी का घनत्व रो बराबर ten to the power three kilogram प्रति मीटर क्यूब होता है। अब धारा रेखीय प्रवाह के लिए हम रेनॉल्ड्स संख्या ज्ञात करेंगे। हम जानते हैं धारा रेखीय प्रवाह के लिए रेनॉल्ड्स संख्या हजार से कम होनी चाहिए, तो हम अधिकतम मान को लेते हैं रेनॉल्ड्स संख्या के रूप में जिसमें प्रवाह धारा रेखीय हो।
तो आर ई बराबर थाउजेंड लेंगे। अब रेनॉल्ड संख्या का सूत्र लिखेंगे, आर ई बराबर rho V D upon eta, और यहाँ से हम वेग बराबर लिखेंगे R E into eta upon rho D, और ये सारे मान इस सूत्र में रखकर इसे सरल करने पर हमें मिलेगा आर ई बराबर वन अपॉन थर्टी और आर ई बराबर zero point zero three three metre प्रति सेकंड। अब हम पानी का औसत वेग ज्ञात करेंगे जब प्रवाह विक्षुब्ध हो। विक्षुब्ध प्रवाह के लिए न्यूनतम लिमिट होती है 2000, क्योंकि 2000 से अधिक रेनॉल्ड संख्या के लिए प्रवाह विक्षुब्ध होता है, इसलिए हम आर ई बराबर 2000 लिखेंगे और यह मान रेनॉल्ड संख्या के सूत्र पे रखेंगे। सूत्र अनुसार आर ई बराबर rho V D upon eta है, तो वी बराबर होगा R E eta upon rho D, और ये सारे मान इस सूत्र में रखने पर, इन्हें सरल करने पर हमें मिलेगा टू अपॉन थर्टी यानी zero point zero six seven metre प्रति। प्रश्न, एक असमान परिच्छेद वाली क्षैतिज नली में कोई द्रव प्रवाहित हो रहा है। किसी स्थान पर नली की त्रिज्या 0.5 सेंटीमीटर तथा द्रव के बहने का वेग 25 सेंटीमीटर प्रति सेकंड है। उस स्थान पर जहां नली की त्रिज्या 2 सेंटीमीटर है, द्रव के बहने का वेग क्या होगा? इस प्रश्न में दिया गया है आर वन बराबर 0.5 सेंटीमीटर, we one बराबर 25 सेंटीमीटर प्रति सेकंड और are to बराबर 2 सेंटीमीटर। अब इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी से हमें मालूम है ए वन वी वन बराबर ए टू we to होता है। क्योंकि नली के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल एक वृत्त के क्षेत्रफल के बराबर होगा, इसलिए हम यहाँ पर लिखेंगे pi R one square into V one equal to pi R two square into V two, और यहाँ से वी टू बराबर होगा वी वन ब्रैकेट के अंदर R one upon R two का होल स्क्वायर। अब इस समीकरण में हम सारे मान को रख देते हैं और इसे हल करते हैं, तो हमें प्राप्त होगा 25 ब्रैकेट के अंदर 0.5 अपॉन 2 का होल स्क्वायर, और सॉल्व करने पर हमें मिलेगा 25 अपॉन 16 यानी कि 1.5 सेंटीमीटर प्रति सेकेंड।
अब हम देखते हैं कि किसी भी प्रवाहित होते द्रव में कौन-कौन सी ऊर्जाएं होती हैं। यदि द्रव प्रवाहित हो रहा है, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान में गमन कर रहा है, इसका मतलब तो कंफर्म है उस द्रव में गतिज ऊर्जा होगी। तो सबसे पहले हम गतिज ऊर्जा के बारे में चर्चा करेंगे।
यदि द्रव का द्रव्यमान m है और ये v वेग से प्रवाहित हो रहा है तो इसकी गतिज ऊर्जा का सूत्र होगा हाफ एम वी स्क्वायर। और एकांक द्रव्यमान के लिए गतिज ऊर्जा यदि हम कैलकुलेट करें तो इसे हम m से यानी इसके द्रव्यमान से भाग देंगे तो हो जाएगा हाफ वी स्क्वायर. और प्रति एकांक आयतन के लिए गतिज ऊर्जा का सूत्र देखें तो ये होगा half M V square upon V, जहां v आयतन है, यह स्मॉल लेटर v वेग है, जबकि कैपिटल लेटर V, अ, इस द्रव का आयतन है। और द्रव्यमान बटे आयतन होता है घनत्व, तो हम लिख सकते हैं हाफ रो वी स्क्वायर, जहां रो द्रव का घनत्व है। अब इसी गतिज ऊर्जा को प्रति एकांक भार के लिए ज्ञात करें तो इसे हम एक नया नाम देते हैं, इसे हम वेग शीर्ष कह के पुकारते हैं और इंग्लिश में वेलोसिटी हेड। तो जो गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला में मिला है हाफ एम वी स्क्वायर, इसे हम भार से भाग देंगे और भार बराबर होता है द्रव्यमान इंटू त्वरण। तो हम द्रव्यमान मतलब m लेंगे, त्वरण यहाँ पे गुरुत्वीय त्वरण होगा तो mg से भाग देंगे, यहाँ से m और m कैंसिल हो जाएगा, तो गतिज ऊर्जा का सूत्र होगा half V square upon G. अब मान लीजिए ये द्रव किसी ऊंचाई में प्रवाहित हो रहा है तो इसकी ऊंचाई के कारण इसमें स्थितिज ऊर्जा भी होगी और स्थितिज ऊर्जा पृथ्वी की सतह से ऊंचाई पर निर्भर करती है। मान लीजिए ये ऊंचाई हम h ले रहे हैं तो द्रव की स्थितिज ऊर्जा होगी एम जी एच, जहां m द्रव का द्रव्यमान है, g गुरुत्वीय त्वरण और h पृथ्वी की सतह से ऊंचाई। अब स्थितिज ऊर्जा को यदि हम प्रति एकांक द्रव्यमान में कैलकुलेट करें तो ये होगा M G H upon M, M से भाग दे रहे हैं तो बचेगा जी एच। और स्थितिज ऊर्जा यदि हम प्रति एकांक आयतन में ज्ञात करें तो एम जी एच को हम कैपिटल वी से भाग देंगे, द्रव्यमान बटे आयतन ये हो जाता है घनत्व, तो हम लिखेंगे रो जी एच। और यदि स्थितिज ऊर्जा को हमें प्रति एकांक भार के लिए ज्ञात करना हो तो इसे हम एक नया नाम देते हैं, इसे गुरुत्व शीर्ष ग्रेविटेशनल हेड या फिर स्थैतिक शीर्ष यानी स्टैटिक हेड के नाम से पुकारते हैं। तो अब हम जो स्थितिज ऊर्जा थी उसको भार से भाग दे देंगे यानी एम जी से, तो यहाँ पर बचेगा केवल एच। तो ये स्टैटिक हेड का सूत्र हुआ। अब बच्चों, द्रव को प्रवाहित होने के लिए दाब की आवश्यकता होती है। जब हम दाब लगाते हैं तो द्रव प्रवाहित होता है।
और दूसरे शब्द में यूँ कह सकते हैं, दाब ऊर्जा वह ऊर्जा है जो किसी भी द्रव को प्रवाहित करने के लिए किए गए कार्य के बराबर होती है। क्योंकि द्रव ऐसे ही प्रवाहित नहीं होती, उसको प्रवाहित करने के लिए दाब के द्वारा कार्य किया जाता है। तो इस प्रकार यदि हमको दाब ऊर्जा ज्ञात करनी हो तो दाब ऊर्जा के द्वारा किए गए कार्य की गणना करेंगे और कार्य का फॉर्मूला हमको मालूम है, कार्य बराबर बल इंटू विस्थापन। अब, अब हम बल का कैलकुलेशन कर लेते हैं। हम जानते हैं दाब बराबर बल बटे क्षेत्रफल, तो बल बराबर होगा दाब इंटू क्षेत्रफल। मान लीजिए इस तरल का दाब P है तो हम उसे P से डिनोट करेंगे और क्षेत्रफल हमने पाइप का मान लीजिए A लिया है और इसमें विस्थापन जो भी हो रहा होगा, मान लीजिए x विस्थापन हो रहा होगा, उसे हम x लिख देते हैं। अब ये क्षेत्रफल इंटू विस्थापन, विस्थापन मतलब तय की गई दूरी, ये बताता है आयतन। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं P इंटू we, यानी कि दाब इंटू आयतन। ये दाब ऊर्जा को प्रदर्शित करता है। और दाब ऊर्जा यदि हम प्रति एकांक द्रव्यमान के लिए ज्ञात करें तो हम इसे m से भाग दे देंगे और P अपॉन M होगा वन अपॉन रो, क्योंकि घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन, और यदि हम आयतन बटे द्रव्यमान लिख रहे हैं तो वो एक बटे घनत्व के बराबर होगा। इसलिए प्रति एकांक द्रव्यमान के लिए दाब ऊर्जा होगी P अपॉन रो। अब प्रति एकांक आयतन के लिए दाब ऊर्जा ज्ञात करेंगे, इसे आयतन से भाग दे देंगे तो हमारे पास बचेगा केवल P। ये प्रति एकांक आयतन की दाब ऊर्जा है। और इस दाब ऊर्जा को प्रति एकांक भार के लिए जब कैलकुलेट करते हैं तो इसे हम एक नया नाम देते हैं, इसे दाब शीर्ष कहते हैं, प्रेशर हेड। तो दाब ऊर्जा पीवी को mg से भाग दे देती हूँ। अब V अपॉन M हो जाएगा वन अपॉन रो, तो दाब शीर्ष बराबर मिलेगा P अपॉन रो जी। इस प्रकार हमने किसी भी पाइप में प्रवाहित होने वाली द्रव के लिए तीनों प्रकार की ऊर्जाओं का समीकरण देखा और इस ऊर्जा के समीकरण को हम अलग-अलग स्थिति में देखते आए। कभी प्रति एकांक आयतन के लिए देखें, द्रव्यमान के लिए देखें या फिर प्रति एकांक भार के लिए देखें, क्योंकि अलग-अलग स्थिति में अलग-अलग फॉर्मूले का इस्तेमाल किया जाता है। तो चलिए बच्चों, इस पर आधारित एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाते हैं।